फाल्गुन पूर्णिमा के दिन तकिया के नीचे एक रुपये का सिक्का और तीन लौंग इस तरीके से दबा देना, पैसा खुद चलकर आपके पास आएगा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने ही प्रिय चैनल प्राचीन ज्ञान में। दोस्तों, हिंदू धर्म में पूर्णिमा और अमावस्या तिथि को बहुत ही विशेष माना गया है। अभी फाल्गुन का महीना चल रहा है। सनातन धर्म में फाल्गुन की पूर्णिमा बहुत ही ज़्यादा विशेष महत्व रखती है, क्योंकि इस दिन होलिका दहन और लक्ष्मी जयंती का त्यौहार साथ में मनाया जाता है। इस दिन स्नान, दान, माता लक्ष्मी जी की पूजा करने का विधान होता है। कहा जाता है कि अगर कोई व्यक्ति फाल्गुन पूर्णिमा के दिन माता लक्ष्मी जी की पूजा सही तरीके से करता है, उसको साक्षात माता लक्ष्मी जी आशीर्वाद देती हैं, जिसके बाद उस व्यक्ति की जन्म जन्मांतर की गरीबी, परेशानी, कष्ट हमेशा के लिए नष्ट हो जाते हैं। शास्त्रों के अनुसार फाल्गुन की पूर्णिमा तिथि पर ही समुद्र मंथन से माता लक्ष्मी जी अवतरित हुई थी, इसलिए इस दिन लक्ष्मी जयंती के रूप को भी जाना जाता है। दोस्तों, आप ध्यान दीजिएगा, इस दिन भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी की कृपा पाने का सबसे शुभ दिन माना जाता है। इस बार की जो फाल्गुन पूर्णिमा पड़ रही है, इस दिन 33 तरीके के शुभ और दुर्लभ संयोग बन रहे हैं। मतलब इस दिन अगर आप सही तरीके की पूजा साधना क्रिया करते हैं तो धन, सुख, संकट से मुक्ति, स्वास्थ्य, समृद्धि पाने के लिए सबसे अच्छा दिन माना जा रहा है। दोस्तों, एक बात का ध्यान रखिएगा, इस दिन अगर आपने सही तरीके की पूजा भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी के लिए कर ली तो मान के चलिए भगवान विष्णु जी के आशीर्वाद से आपके जीवन के आपके नवग्रह, आपके तारे आपके साथ देंगे, आपका दुर्भाग्य आपके सौभाग्य में बदल जाएगा, आप अपने जीवन में बहुत ही आगे जाएंगे। दूसरी तरफ माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आपके जीवन में धन संबंधित सारी परेशानियां खत्म हो जाएंगी। माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आपके जीवन में जो धन का आगमन बंद हो गया था वो वापस से शुरू हो जाएगा। आपके पास बहुत धन आएगा और धन आने के सारे रास्ते खुल जाएंगे। इसलिए अगर आप भी चाहते हैं कि भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी की कृपा आप पे और आपके परिवार पर सदैव बनी रहे तो कमेंट बॉक्स में तुरंत लिख दें जय भगवान विष्णु, जय माता लक्ष्मी जी की। और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है, पहले जाकर के वीडियो को लाइक कर दें और चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि हिंदू पुराणों की हर जानकारी आपको समय समय पर प्राप्त होती रहे। दोस्तों, इस दिन माता लक्ष्मी जी समुद्र मंथन से आवृत हुई थी, ये तो हमने आपको बता दिया, लेकिन इस दिन भगवान विष्णु जी की हम पूजा क्यों करते हैं, इस दिन भगवान विष्णु जी हमको आशीर्वाद क्यों देते हैं, चलिए आपको हम बताते हैं। देखिए, इस दिन श्री भगवान विष्णु जी की पूजा इसलिए की जाती है क्योंकि दोस्तों यही वो दिन है जिस दिन राक्षस हिरण्यकश्यप और प्रहलाद की पूरी कथा को लिखा गया था। कहा जाता है कि जो हिरण्यकश्यप था वो अपने पुत्र प्रहलाद को मृत्युदंड इसलिए देना चाहता था क्योंकि उसका पुत्र जो था वो भगवान श्री हरि, भगवान विष्णु जी का परम भक्त था। इसलिए हिरण्यकश्यप ने अपनी बहन से कहा था कि प्रहलाद को लेकर के तुम अग्निकुंड में बैठ जाओ, और हिरण्यकश्यप के बहन का नाम था होलिका। भगवान श्री विष्णु जी के आशीर्वाद से प्रहलाद बच गया था, लेकिन जो होलिका थी जिसको वरदान प्राप्त था कि उसको अग्नि से कुछ नहीं होगा, वो जल गई थी। इसीलिए दोस्तों इस दिन हम होलिका का दहन करते हैं।
कहने का तात्पर्य ये दोस्तों, ये एक बहुत शुभ दिन है और आपको हम स्टार्टिंग में ही बता चुके हैं, इस दिन तैंतीस तरीके के शुभ और दुर्लभ संयोग बन रहे हैं। मतलब इस दिन किए गई पूजा, साधना, क्रिया और उपाय खाली जा ही नहीं सकते। वास्तुशास्त्र के हिसाब से एक टोटका है दोस्तों, एक रुपये के सिक्के और तीन लौंग का, जिसमें आपका एक रुपये का भी खर्चा नहीं है। और इसको अगर आप सही तरीके से कर लेते हैं और इस पूर्णिमा पर कर लेते हैं, फाल्गुन पूर्णिमा पर, तो मान के चलिए आपके जन्म जन्मांतर की गरीबी, परेशानी, कष्ट, दिक्कतें खत्म हो जाएंगी। आप जो मेहनत करते थे, परिश्रम करते थे, आपको उसका फल नहीं मिलता था, उसका फल भी मिलेगा आपको। आपके जीवन में धन संबंधित सारी परेशानियां खत्म हो जाएंगी, क्योंकि स्टार्टिंग में ही आपको बता चुके हैं, इस दिन लक्ष्मी जयंती के रूप में भी जाना जाता है। तो आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगा कैसे फाल्गुन पूर्णिमा के दिन आप एक रुपये के सिक्के और तीन लौंग का कौन सा उपाय कर सकते हैं जिससे आपके पास धन खींचा हुआ चलाएगा। इसलिए दोस्तों ये सारे उपाय कहीं पर लिख लीजिए, क्योंकि ये उपाय बहुत सरल से उपाय हैं और इन उपायों को अगर आप इस दिन कर लेते हैं तो मान के चलिए साक्षात भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी का आपको आशीर्वाद प्राप्त होगा। दोस्तों कई लोग क्या करते हैं कि फाल्गुन पूर्णिमा हो गई, माघ पूर्णिमा हो गई या कई प्रकार की जो पूर्णिमा हो गई, उस पर पंडितों से, एस्ट्रोलॉजर से, तांत्रिकों से पूजा पाठ करवाते हैं। तो एक बात आपको बता दें, वास्तुशास्त्र में लिखा हुआ है कि अगर आप किसी पंडित से, एस्ट्रोलॉजर से, तांत्रिक से पूजा पाठ करवाते हैं तो उसका जो फल आपको मिलता है वो थोड़ा रुक रुक के मिलता है। लेकिन फाल्गुन हो गई, पूर्णिमा हो गई, एकादशी हो गई, ये जो शुभ दिन होते हैं जिस पर साक्षात भगवान हमारी धरती पर वास करने आते हैं, इस दिन अगर आप खुद ही पूजा को सिद्ध कर दें तो मान के चलिए आपको उसका लाभ तुरंत ही मिल जाएगा। कहने का तात्पर्य है दोस्तों, ये जो फाल्गुन पूर्णिमा है इस पर तैंतीस तरीके के शुभ और दुर्लभ संयोग बन रहे हैं। इस दिन अगर आप खुद अपने हाथों से वह उपाय कर लेते हैं, वह टोटका कर लेते हैं जो आपको हम बताने आ रहे हैं, इसका फल आपको तुरंत ही मिल जाएगा और आपके जीवन से सारी परेशानियां खत्म हो जाएंगी और आपके जीवन में सब कुछ शुभ होगा। इसलिए दोस्तों इस वीडियो को लास्ट तक, अंत तक देखिएगा। अब जितने भी आपको हम उपाय बताने आ रहे हैं इसको कहीं लिख लीजिए। और आपसे हाथ जोड़ के निवेदन था दोस्तों, हम वीडियो में आगे बढ़ें, अभी तक आपने कमेंट बॉक्स में जय भगवान विष्णु, जय माता लक्ष्मी नहीं लिखा है, तुरंत जाकर लिख दें। अभी तक आपने वीडियो को नहीं लाइक किया दोस्तों, वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा। सबसे पहला उपाय है भगवान विष्णु जी का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए। तो दोस्तों पहले तो आप लोग तिथि जान लीजिए। तो फाल्गुन पूर्णिमा 2023 की जो मुहूर्त है वो है पंचांग के अनुसार 6 मार्च 2023 को शाम चार बजकर सत्रह मिनट पर यह शुरू हो रही है और 7 मार्च 2023 को छः बजकर नौ मिनट पर खत्म हो रही है। तो यह पूजा जो आप शुरू करेंगे दोस्तों, वह शुरू करेंगे 6 मार्च को और ये 7 मार्च को समापन होगा। अब पूजा आपको कैसे करनी है, इसके लिए पहले तो आपको यह ध्यान रखना है दोस्तों, आपको 6 मार्च को जब ये 4 बजे शुरू हो रही है, इस वक्त आपको एक चीज़ का विशेष करके ध्यान रखना होगा। 4 बजे के बाद आपको नहाना है, धोना है, पीले कलर के वस्त्र धारण करने हैं, क्योंकि भगवान विष्णु जी की पूजा के लिए हम लोग पीले कलर का वस्त्र धारण करते हैं। किसी भी पीपल के पेड़ के पास आपको चले जाना है, किसी भी पीपल के पेड़ के पास जाकर आपको एक लोटा जल अर्पित कर देना है और आपको एक घी का दीपक जलाना है। अब आपको भगवान विष्णु जी का बीज मंत्र बोलना है। बीज मंत्र इस प्रकार से, ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। हम फिर से रिपीट करते हैं दोस्तों, ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। इस बीज मंत्र का आपको 101 बार जाप करना है। इतना अगर आपने कर दिया, आपको एक घी का दीपक पूर्व दिशा में जलाना है। अब आपको अपने हाथों से तीन लौंग को दक्षिण दिशा में फेंक देना। अगर आप इतना कर देते हैं, मान के चलिए इस फाल्गुन पूर्णिमा पर आपको साक्षात भगवान विष्णु जी का वो आशीर्वाद प्राप्त होगा कि आपके जो नवग्रह हैं वो आपका साथ देंगे, आपके जो तारे हैं वो आपका साथ देंगे। इससे फ़ायदा ये होगा कि आप अपने जीवन में जो भी काम करेंगे, जो भी कार्य करेंगे, उसमें आपको सफलता मिलेगी। आप जो भी निर्णय लेंगे अपने कार्य संबंधित, आपको उसमें फ़ायदा पहुंचेगा। तो दोस्तों, फाल्गुन पूर्णिमा की छः मार्च को आपको यह उपाय अवश्य ही करना है और निश्चित रूप से आपको भगवान विष्णु जी का आशीर्वाद प्राप्त होगा। दूसरा उपाय बड़ा सरल सा उपाय है, लेकिन इसको माता लक्ष्मी जी के लिए करना है। एक बात का ध्यान रखिएगा दोस्तों, माता लक्ष्मी जी एक ऐसी देवी हैं, एक ऐसी भगवान हैं जो किसी भी व्यक्ति की पूजा से तुरंत ही प्रसन्न हो जाती हैं। लेकिन दिक्कत यह है कि अगर उनकी पूजा को गलत तरीके से किया जाए तो माता लक्ष्मी तुरंत ही रुष्ट हो जाती हैं। तो यह जो हम आपको उपाय बताने आ रहे हैं, इसमें भी माता लक्ष्मी जी का आपको बीज मंत्र बोलना है और सरल तरीके से यह उपाय करना है। आपको यह करना है कि आपके घर में माता लक्ष्मी जी की कोई मूर्ति तो होगी, वरना कला चित्र होगी। अगर मूर्ति या कला चित्र नहीं है तो फाल्गुन पूर्णिमा का दिन एक बहुत शुभ दिन है। इस दिन माता लक्ष्मी जी की एक मूर्ति अवश्य अपने घर पर ले आएँ और अपने पूजा घर पर स्थापित कर दें। आपको सिर्फ यह करना है कि पूजा घर जहाँ पर भी माता लक्ष्मी जी की मूर्ति है, माता लक्ष्मी जी की कला चित्र है, वहाँ पर बैठना है। एक लाल कपड़ा रखना है आपको। लाल कपड़े में आपको एक मुट्ठी चावल रखना है, तीन काली मिर्च रखनी है, दो लौंग रखनी है और आपको इस पर एक रुपये का ऐसा सिक्का रखना है जो कटा पिटा ना हो। सिर्फ इतना आपको रखना है। इस लाल कपड़े को आपको मौली धागे से बांध देना है, सिर्फ इतना करना है। अब आपको एक घी का दीपक अपने माता लक्ष्मी जी के मूर्ति के सामने, कला चित्र के सामने जला देना है। अब माता लक्ष्मी जी का आपको बीज मंत्र बोलना है। बीज मंत्र इस प्रकार से, ओम श्रीम श्रीये नमः। हम फिर से रिपीट कर दें दोस्तों, ओम श्रीम श्रीये नमः। इस बीज मंत्र का जाप आपको एक हज़ार एक बार करना है। इस बीज मंत्र का अगर आपने जाप कर लिया, मान के चलिए यहाँ पर आपको साक्षात माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद मिलेगा। अब ये जो आपने पोटली बनाई है लाल कलर की, इसको माता लक्ष्मी जी के चरणों से छुआना है आपको और अपनी तकिया के नीचे छः मार्च को दबा करके रख देना है। सात मार्च को आपको सोकर उठना है और इस पोटली को उठा करके अपने तिजोरी में, अपनी अलमारी में कहीं भी रख देना है, जहाँ से भी आप पैसे लेन देन करते हैं। आप व्यापारी हैं तो अपने व्यापार स्थान पर इसको अपने साथ रखना है। इससे होगा ये कि आप पैसे संबंधित जो भी निर्णय लेंगे, यहाँ पर आपको साक्षात माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद मिलेगा। आपके जीवन में जो धन का आगमन बंद हो गया था, धन का आगमन शुरू हो जाएगा। जो आपके पास धन आ रहा था, रुक नहीं रहा था, टिक नहीं रहा था, वो रुकना और टिकना भी शुरू हो जाएगा। यह ऐसा उपाय है जो अगर आप फाल्गुन पूर्णिमा के दिन कर रहे हैं तो साक्षात माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद आपको मिलेगा। दोस्तों, फाल्गुन पूर्णिमा के दिन जो भी आपको उपाय करना है वो हमने आपको एक एक करके बता दिए। इसलिए आप लोगों से निवेदन है दोस्तों, अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक कर दें और कमेंट बॉक्स में जय भगवान विष्णु, जय माता लक्ष्मी लिखना गलती से भी मत भूलिएगा। जय भगवान विष्णु, जय माँ लक्ष्मी।